बोलो Neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, भक्त वत्सल हनुमंत लाल की जय। मैं डॉक्टर उमेश वाजपेयी उपस्थित हूँ आपके समक्ष अपने प्रभु Neeb Karori Baba महाराज की अद्भुत लीलाओं का वर्णन करने के लिए। आज की जो लीला है प्रभु की, वो एक डॉक्टर साहब से जुड़ी है। ये डॉक्टर साहब एडी भंडारी जी थे और बरेली के निवासी थे। बाबा महाराज एक दिन इनके घर पहुँचे रात्रि विश्राम के उद्देश्य से। तो जब वहाँ पहुँचे तो बाबा महाराज जब जहाँ जाते थे वहाँ भंडारा चलने लगता था, भोजन होता था, सैकड़ों लोग खाते थे। तो जब बाबा महाराज गए तो बाबा महाराज ने कहा, साथ में उनके जितने भी भक्त थे कि सबको भोजन करा। बाबा के आदेश से सबका भोजन बना। भोजन बनने के बाद सभी भक्तों ने प्रसाद चखा और प्रसाद खाने के बाद, तृप्त होने के बाद प्रभु ने अचानक से क्या बोला जिसको सुन करके सब आश्चर्यचकित हो गए। सभी भक्त जितने भी थे सब भोजन कर चुके, सब कुछ हो गया। इतने में बाबा बोले कि सात लोगों का भोजन और बनवाओ। भंडारी जी बड़े आश्चर्यचकित हुए कि प्रभु सब लोग तो कर चुके। बोले तू भोजन बनवा। और बाबा महाराज को तो बात उनकी कौन काटेगा। सात लोगों का, आठ लोगों का फिर से भोजन बना और इंतजार होने लगा कि प्रभु ने अगर भोजन बनवाया है तो कोई ना कोई शाम तक आएगा जरूर। इतने में बाबा महाराज के एक अनन्य भक्त और हुए हैं प्रेमलाल जी, लखनऊ के। उन्हें नहीं पता था कि प्रभु कहाँ हैं और कैसे हैं, और वो भी भंडारी जी के यहाँ किसी कार्य से आ रहे थे। लखनऊ से वो सपरिवार शाम तक बरेली पहुँच गए। यहाँ जब उन्होंने महाप्रभु को देखा तो मानो उनकी मन्नत पूरी हो गई। महाप्रभु के चरणों में वो झुक करके उन्होंने प्रणाम किया। और जब वो उनके लखनऊ के भक्त प्रेमलाल जी को यह पता चला कि बाबा महाराज को बिना उनके किसी सूचना के, बिना उनकी किसी जानकारी के, पहले से उनके आगमन की जानकारी हो चुकी, और इसका प्रमाण यह था कि बाबा महाराज ने भंडारी जी से कह के पहले से ही सात आठ लोगों का भोजन बनवा के तैयार कराया। तो ये स्थिति हमारे प्रभु की है कि बाबा महाराज किसी के बारे में कुछ भी जान जाते हैं, बशर्ते जानते वही हैं, और आपको आभास तभी होगा जब प्रभु के आप सच्चे भक्त हैं। तो पुजारी मत बने, बाबा के भक्त बने, प्रभु के साथ उनको बिल्कुल अपने मन में विराजमान कर लें। ये कथाएं हमारी कहने का उद्देश्य क्या है कि आपके मन में ऐसा भाव जागृत हो कि आप बिना प्रभु की कथाएं सुने, बिना उनके बारे में जाने एक दिन भी न रह सके।
जब ऐसा होने लगे आपके साथ कि आप प्रभु की बिना कथा सुने, बिना उनके बारे में जाने, बिना उनकी चालीसा पढ़े आप रह ना सकें, तो समझ लेना कि अब प्रभु की कृपा आप पर होने लगी। लेकिन जब जब आपका मन इन चीज़ों से विरक्त हो, आपका मन न लगे, तो जान लेना कि अभी आप कृपा पात्र हैं नहीं। अर्थात बाबा की कृपा तभी होगी जब आप उनके लिए बिल्कुल विचलित होने लगेंगे, उनके दर्शन के लिए, उनके, उनको देखने के लिए, उनकी लीलाएं सुनने के लिए, उनकी कथाएं सुनने के लिए, और फिर जो कुछ होगा वो आपके मन का होगा। तो आज की कथा आपको कैसी लगी? बोलो Neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, भक्तवत्सल हनुमंत लाल की।